हे दा लुवीज, हावी यू आल, कैसे हैं मेरी लावीजाडमी, मुझे कमें सेक्शन में जरूर बताना, हापी न्यू मून डे टू एवरी वान आफ यू, जी हाँ, आप सभी लोगों को मेरी दरफ से हापी न्यू मून डे, आज है न्यू मून का दिन, और आज हम सब लोग क वीडियो को पिन कर दिया है, आप उसको चेक करिएगा, और आज उस रेमिडिय को करना ना भूले, पीरियेट्स में कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ये रेमिडी बहुत खास है, क्योंकि आज पहली अमावस्या है साल की, पहला न्यू मून डे है साल का, तो ये रेमिड की तरफ देखते हैं, कि आज न्यू मून डे पर डिवाइन का क्या मैसेज है, क्या इंडिकेशन है, मेरे व्यूवर्स के लिए, और ये न्यू मून आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है, न्यू मून मैसेज क्या है, चेक कर ते है, क्या है आज न्यू मून मैसेज मेर चलिए, स्टार्ट करते हैं, बगवान का नाम लेकर इस टाइम तु रिलीज दर नेगेटिविटी, डेफिनिटली, भई, नियु मून है, हमेशा याद रखिये ये नियु मून का समय आता है, ये एक लाइफ के महिने के नए चाप्टर को स्टार्ट करता है New Moon is all about new energies, new beginning, new start अगर आप कोई manifestation स्टार्ट करना चाते हैं, आप कर सकते हैं अगर आप कोई remedy पर work करना चाते हैं, तो आज से बिलकुल कर सकते हैं आज आप जरूर मातरानी के मंदर जाएं, अगर आप काली जी के पूजा करते हैं आपको definitely आज काली जी के मंदर जाना चाहिए आज का दिन charity के लिए, donation के लिए बहुत बढ़िया होता है कोशिश करें, किसी को जादा कुछ ने तो खाने का कुछ डोनेट करने के कोशिश करें कोई नहीं मिल रहा है आसपास, या हमारे घर के आसपास कोई नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है तो आप गौ माता को गुड़ खिला दीजे कुछ ना कुछ आज जरूर करें अपने लिए, अपने future के लिए डिवाइन ने आपको इतनी चीज़े दी है, युनिवर्स ने, भ्रहमान ने आपको इतनी चीज़े दी है कोशिश आप जरूर करें कि इस समय आप भी जरूर कुछ ना कुछ करें बेटर्मेंट के लिए, पॉजिटिविटी के लिए, certain intention डालें और बस युनिवर्स को यही एनरजी दे आज, I am ready for new beginnings कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, I am ready for new beginnings आज का दिन इंडिकेशन दे रहा है आपको की चीज़ों को लेकर ना जादा डाउन मत हो, अगर आप बहुत ज़दे इमोशनल हो रहे हो, हो सकता है new moon वाले दिन आप बहुत ज़दा रो, आपको बहुत ज़दा गुसा आए, कभी कबार ये चीज़े होती है इसलिए अपनी energy पर काम करिएगा past के बारे में जादा बिल्कुल भी ना सोचें past को लेकर जादा overthinking ना करें आने वाले समय में आपको बहुत सारे changes देखने को मिल सकते हैं जो भी आप चा रहे हैं, divine कहारे हैं, वो तुम्हें मिले गा वो तुम्हारे favor में आएगा लेकिन उसके लिए तुम्हें clear होना पड़ेगा महनत बहुत करो, जितनी महनत करोगे तुम्हें आगे जाके उसका successful results मिलने वाला है तो यह कुछ जो changes आने वाले हैं आने वाले time में हो सकता है यह changes आपको starting phase में अच्छे लगे हो सकता है आपको फिर यह changes खराब लगे लेकिन उसकी वज़े से अपनी energies down ना करें अपने आपको low feel बिलकुल भी ना कराएं बहुत सारे लोगों के लिए relationship में एक new beginning आ रही है बहुत सारे लोगों के लिए एक romantic life start हो रही है अगर आप किसी partner को चाहते हैं, उनके साथ relationship डिजार करते हैं ऐसा feel हो रहा है cards को देखर के relationship के terms में भी एक अच्छी positive new beginning आते वे दिखाई दे रही है लेकिन जो आप सोच रहे हो, जो mind में plannings चल रही है जो mind में एक thought process चल रहा है वो आपका तभी successful होगा जब आप उससे execute करोगे जब आप उसमें actions put up करोगे हम पता है क्या कर लेते हैं, सोच लेते हैं कि हाँ यह करूँगा, यह कर लूँगी, ऐसा करूँगा, वैसा कर लूँगी और जब करने के बारी आती है, तब हम या तो RC हो जाते हैं, या हम डर लगने लग जाता है या तो हम अपने past experiences को सोच सोच कर down हो जाते हैं तो Divine ने पहला ही card आपको देखो क्या message दिया है, it's time to remove, it's time to release the negativity नई beginning पर work करो, अब जो change आ रहे हैं उस पर work करो, जतना अपने आपको positive रखोगे, उतने positive growth की तरफ बढ़ोगे उतने positive change की तरफ बढ़ोगे, ऐसा मत सोचना कि past की कुछ गलतियों की वज़े से या past के कुछ सेनारियों की वज़े से हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं, हम प्रोसीड नहीं कर सकते हैं डेफिनिटल आप आगे बढ़ सकते हो, तभी वो past की negativity को side out करो और अपनी लिए नहीं beginning, new beginnings पर काम करना शुरू कर दो Divine आपके favor में हैं, लेकिन एक चीज जो आपको down कर सकती है, एक चीज जो आपको low कर सकती है, वो आपके emotions हैं तो प्राक्टिकल होके काम करें, ठीक है, जतना प्राक्टिकल होके काम करोगे, बहुत जली results मिलेगा आज के दिन जादा से जादा ओम नमो भगवते, वासु देवाय मंतर का जाब करें, पेपर फोल्डिंग मेथड जरूर करें, कुछ नहीं कर पारें तो गौव माता की सेवा, जरूर, जरूर, जरूर करें और जो आज रात को, sorry, आज शाम को जो मैं वीडियो पोस्ट करने वाली हूं, मेडिटेशन का, न्यू मून मेडिटेशन, उसको आप चेक करना ना भूलें तो आज के दिन के कुछ ये मैसेज़ आये हैं, इस पर आप जरूर वक करेंगा, कोई भी डाउट करी प्रॉब्लम है, आप कमिन सेक्शन में पूछ सकते हैं, राधे, राधे